नमस्कार बच्चों स्वागत है आपका अमारे यूट्यूब चैनल में तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे मिसलिनियर सेक्साइज 2 का क्वेश्चन नमबर 6,7,8 और 9 पिछले वीडियो में हमने कौन-कौन से क्वेश्चन किये थे हमने किया था क्वेश्चन नमबर 1,2,3,4 और 5 इस वीडियो में हम करेंगे question number 6, 7, 8 और 9 ठीक है और पिर जो बाकी के बचे हुए questions रहेंगे question number 10, 11, 12 और 13 ये हम next वीडियो में करेंगे ठीक है तो दीखें यहाँ पर question number 6 क्या दिया इसमें the diameter and height of a cylindrical tank is 1.75 meter and 3.2 meter respectively how much is the capacity of tank in liter देखें यहाँ पर क्या दिया है एक क्या है cylindrical tank है तो उसका diameter कितना है 1.75 meter और height कितना है 3.2 meter तो यहाँ पर आपको क्या बताना है how much is the capacity of tank in liter मतलब वो जो tank है ना उसकी capacity कितनी होगी लीटर में यह हमें यहाँ पर find out करना है तो देखें यहाँ पर सबसे पहले तो diameter क्या दिया है 1.75 meter तो देखें डायमिटर अगर 1.75 meter है तो फिर radius कितना होगा radius कितना होगा बताईए मैंने आपको बताया था radius क्या होता है diameter का half होता है it means 1.75 का half कर यह क्या आएगा 0.875 meter तीक है यह radius आगया अब यहाँ पर height कितना दिया है 3.2 meter तीक है हमें यहाँ पर क्या निकालना है capacity of a tank है ना उस tank की capacity बतानी है हमें लिटर में तो इसके लिए हम क्या गरेंगे यहाँ पर ना जो हमने formula पढ़ा था volume of a cylinder इसका formula क्या होता है pi r square h होता है है ना तो यह जो tank है यह कैसा है cylindrical है तो यहाँ पर हम कौनसा formula यूज करेंगे देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे volume of a cylinder is equal to क्या होता है formula pi r square h देखिए pi का value यहाँ पर क्या है 22 upon 7 है into r square तो यहाँ पर radius कितना है 0.875 into 0.875 क्योंकि यहाँ पर क्या square है ना तो इस कौम ने दो टाइम लिख दिया फिर into height तो height कितना है 3.2 अभी देखिएगा यहाँ पर यह देखिए यह जो 0.875 है ना इसको हम 7 से cut कर सकते हैं देखिए 7 अज़ 7 यहाँ पर 7 अज़ 7 इसमें से 1 बचेगा 7535 मतलब यहाँ पर क्या आ गया 0.125 तो यहाँ पर हम लिखते हैं देखिए 22 इन्टू 0.125 इन्टू 0.875 इन्टू 3.2 अभी आप इन सब को एक साथ मल्टिप्लाइ कर दीजिए तो यहाँ पर हम क्या करेंगे यह जो 7.7 मिटर आया है ना इसमें हम 1000 से मल्टिप्लाइ कर देंगे तभी यहाँ पर जो यह सिलेंट्रिकल टैंक है इसकी कैपेसिटी आ जाएगी तो यहाँ पर हम लिखते हैं क्यापेसिटी आफ़ टैंक इस इक्वल टू 7.7 इंटू 1000 इस इक्वल टू 7700 लीटर तो देखिए यहाँ पर हमने क्वेशन नमबर 6 कम्प्लीट किया अब देखिए इसमें क्वेशन नमबर 7 क्या है दे लेंट ओफ और कोड ऑफ और सर्कल ऑफ 16.8 सेंटी मेटर रेडियस इस 9.1 सेंटी मेटर क्या है शेरा अमंद रेंट रेडियस इस दिस ड्में डेखिए यहां पर क्या दिया है लेंट ओफ कोड ऑफ और सरकल असल जो कोड आखिए उसका लेंद कितना दिया है 16.8 सेंटी मेटर चिक है यह समझाज जीजिये कि कोड अब ङ ensuite क्या एउड स्यूम 9.1 cm का तो फिर हमें यहां पर क्या फाइंड करना है find its distance from the center मतलब यह जो code है ना इसका distance हमें find करना है from the center तो देखिए हमने यहां पर यह perpendicular line कीची है code AB पर तीक है यहां पर हो जाएगा C तो OC इसी का length हमें बताना है OC तो सबसे पहले यहां पर जो दिया है हम इसको लिख लेते हैं हम यहां पर लिखते हैं let point O be the center of the circle ठीक है और यहां पर OA कितना है 9.1 cm है फिर यहां पर यह जो AB है code AB कितना है 16.8 cm है ठीक है अब देखिए हमें पता है कि जब भी हम code पर perpendicular draw करते हैं तो जो perpendicular होता है वो क्या करता है उस code को by set करता है तो यहां पर देखिए AC और CB कितना हो जाएगा half of AB है ना तो हम यहां पर लिखते हैं देखिए यहां पर क्या लिखेंगे हम AC is equal to CB is equal to half of AB इसका reason आप यहां पर क्या लिखेंगे देखिए perpendicular drawn from the center bisects the code तो यहां पर देखिए AC is equal to CB is equal to क्या आएगा half into 16.8 cm अब यहां देखिए यहां पर यहां पर क्या आगया देखिए AC is equal to CB is equal to 8.4 cm देखिए यहां पर साफ तो नहीं देख पार होंगे लेकिन यह है O, यह है A और यह है C तो यह जो triangle है इसमें यह वाला जो angle angle C यह कितने degree का है 90 degree का है मतलब यह क्या है यह एक right angle triangle है तो यहां पर हम पाइधागोरस theorem का यूज़ कर सकते हैं तो देखिए हम यहां पर लिखेंगे in triangle O, A, C angle C is equal to 90 degree so by पाइधागोरस theorem तो देखिए यहां पर पाइधागोरस के theorem से क्या होगा O, A square is equal to AC square plus OC square अभी OA कितना है 9.1 cm तो हम यहां पर लिख देते हैं 9.1 का square फिर AC कितना आया है देखिए यहां पर 8.4 तो इसका square plus OC का square अभी 9.1 का square करिए क्या आएगा 82.81 और 8.4 का square करिए क्या आएगा 70.56 plus OC का square अभी यहां पर 82.81 इसको आप इधर ले लिए तो यहां पर हो जाएगा minus में is equal to OC का square अभी minus करिए क्या आएगा यहां पर 5 और यहां पर क्या आजाएगा 2 फिर यहां पर और यहां पर 2 यहां पर 1 क्या आएगा 12.25 is equal to OC का square अभी OC is equal to root में आजाएगा 12.25 अभी आप इसको बाहर निकालिए रूट से बाहर निकालिए तो क्या आएगा 3.5 आएगा क्यूंकि 3.5 का स्क्वार करेंगे ना तो क्या आएगा 12.25 आएगा ठीक है आप करके देख लेजिएगा यहां पर यहां पर दिखेंगे OC कितना आगया 3.5 सेंटीमिटर यही तो हमें करना था ना मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था हमें क्या फाइंड करना है OC करना है क्या लिका है यहां पर find its distance from the center मतलब यह जो कोड है इसका distance हमें निकालना है from the center तो हमने यहां पर निकाल लिया तो हम लास्ट में इसका लिख देंगे they are for the distance of code from the center is 3.5 सेंटीमिटर तो देखें यहां पर हमने question number 7 complete क्या देखें इसका पूरा solution अब उसके बाग यहां पर जो question number 8 है यह बहुत ही easy है मैं आपको बता देते हूं कि इसमें क्या दिया है देखें इसमें आपको sub divided by यहां पर information दिया हुआ है ना यहां पर विलेज दिये हुए है आपकी टेक्सबुक में देखेंगा page number 119 पर ठीक है तो उसमें information दिया है विलेज दिया है फिन number of females और number of males दिये हुए diagram के help से शो करना है और दूसरे में क्या बोल रहा है कि show the information by a percentage bar diagram मतलब जो यह information दिया है उससे आपको percentage bar diagram के help से शो करना है तो यह आप खुछ से कर सकते हो इसे करनी के लिए आपको 11.2 और 11.3 का वीडियो देखना होगा ठीक है तो आप वो दुन वीडियो देख लीजेगा आपको यह question बहुत ही easy है आप यह मैं खुछ से कर सकते हैं ठीक है तो आप प्लीज इसे try कीजेगा और अगर आपको फिर भी नहीं आता है तो आप प्लीज मुझे comment करिएगा मैं इसका solution आपको देदूंगी ठीक है तो चलिए आप हम question number 9 देखते हैं आप देखिए यहाँ पर question number 9 क्या है solve the following equations देखिए इसमे 3 equations दिये हुए हैं जिन्हें आपको solve करना है solve करना मतलब यहाँ पर जैसे x है ना तो x का value हमें निकालना है ठीक है तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले यह जो equation दिया है इसको हम लिख लेते हैं 17 अब देखिए यहाँ पर हम क्या करते है multiply कर देते हैं तो देखिए 17 का multiply जब x में करेंगे तो क्या आएगा 17 x ठीक है फिर plus 17 forza क्या हो जाएगा 68 फिर यहाँ पर plus है तो plus अभी 8 into x करेंगे तो 8x plus 8 into 6 करेंगे तो क्या आएगा 48 आएगा क्योंकि 8 6 क्या होता है 48 होता है फिर यहाँ पर 11 into x क्या तो 11x plus 11 5 is a 55 plus 15 into x क्या तो 15x plus 15 3 is a 45 ठीक है अब हम क्या करते हैं देखिए 17x plus 8x उनों को प्लस कर देते हैं तो क्या आएगा यहाँ पर 25x plus अभी इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो यहाँ पर 6 यहाँ पर क्या आगया 116 is equal to इन दोनों को प्लस करिए 11x plus 15x यहाँ पर आगया 26x और 55 plus 45 करिए क्या आएगा 100 आजाएगा अब हम क्या करते हैं, यह जो 25x है ना, इसको उस साइड ले लेते हैं, और यह जो 100 है ना, इसको इस साइड ले लेते हैं, तो यहाँ पर, देखिए, 116 minus 100 is equal to 26x, यहाँ पर minus 25x हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर minus करिए, क्या आएगा, 16 is equal to, यहाँ पर x, it means, x is equal to, क्या आगया, 16, ठीक है, तो देखिए, यहाँ पर हमने, यह जो equation दिया था, इसको solve कर लिया, तो देखिए, यहाँ पर second equation दिया है, 3y upon 2 plus, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, y plus 4 upon 4 is equal to 5 minus y minus 2 upon 4, ठीक है, तो इसको भी solve करना बहुत easy है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, cross multiply कर देते हैं, त 3y into 4 हो जाएगा, फिर plus, यहाँ पर 2 in bracket y plus 4, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर यह जो y plus 4 है इसमें 2 से multiply कर रहे हैं, और 2 into 4 कर देते हैं, फिर यहाँ पर is equal to अभी 5 into 4 minus y minus 2 upon 4, अब देखिए, 3 forza 12y फिर plus 2y plus 2 forza 8, फिर यहाँ पर 2 forza 8 हो गया, यहाँ पर देखिए, find to 4 करेंगे, तो 20 minus y minus 2 upon 4, अब यहाँ पर देखिए, क्या करते हैं, हम 12y plus 2y, दोनों को add कर देते हैं, तो यहाँ पर आगया 14y plus 8 upon 8, 8 is equal to, यहाँ पर 20 minus 2, यहाँ पर क्या आजाएगा, 18 minus y upon 4, तीक है, अब हम क्या करते हैं, देखिए, यह जो 8 है इसको हम इस साइड ले ले लेते हैं, और इस 4 को इस साइड ले ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए, 4 और फिर ब्रैकेट में 14y plus 8, और यहाँ पर 8 फिर ब्रैकेट में 18 minus 5, तीक है, अब देखिए, हम क्या करते हैं, यह जो 4 टूजा 8, यहाँ पर क्या आगया, 2 आगया, तो 14y plus 8 is equal to, अब यह 2 का मल्टिप्लाइ 18 में करेंगे, तो क्या आएगा, 18 टूजा क्या हो जाएगा, 36 minus 2y, तीक है, अब हम क्या करते हैं, यह जो 2y है इसको इस साइड ले ले लेते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा, 14y plus 2y is equal to 36 minus 8, अब यहाँ पर दोनों को प्लस किया, तो 16y is equal to, 36 minus 8 करेंगे, क्या आएगा, यहाँ पर, 28, तीक है, अभी y is equal to 28 upon 16, तो यहाँ पर क्या आएगा, 4, 4s are 16, और 4, 7 से क्या होता है, 28 होता है, तो यहाँ पर क्या आगया, 7 upon 4, तो यहाँ पर आप इसका आंसर लिख दीजिए, therefore y is equal to 7 upon 4, तो दीखिए, यहाँ पर हमने यह equation में solve किया, यह दीखिए, बहुत ही easy है, आपको बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, बाकी आप कर सकते हो, अब दीखिए, यहाँ पर third equation, क्या दिया है, 5, फिर bracket में, 1 minus 2x is equal to 9 in bracket, 1 minus x, तो यहाँ पर हम multiply करते हैं, 5 upon 5 minus, 5 to 10x, फिर is equal to, यहाँ पर 9 minus 9x, अब यह हम क्या करते हैं, यह जो minus 9x है इसको inside ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus 10x plus 9x is equal to 9 minus 5, अब यहाँ पर माइनस करेंगे तो क्या आएगा माइनस X आएगा 9-5 करें यहाँ पर 4 आगया मतलब यहाँ पर X is equal to क्या आजाएगा माइनस 4 तो यहाँ पर X का value क्या आया माइनस 4 तो देखें यहाँ पर हमने equation number 3 भी complete किया तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बस यहीं तक करेंगे हमने कौन कौन से questions किये question number 6,7,8 और 9 और 8 मैंने बोला है कि यह आप कुछे try करिएगा ठीक है इसके लिए मैंने आपको बोला है कि आप 11.2 और 11.3 का वीडियो जरूर देखेंगा ठीक है और जो बाकी के बचेवे questions है question number 10,11,12 और 13 यह हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे ठीक है जिसका link मैं आपको description में देदूंगी ठीक है